आज का पाठ है dusra Devdas, जिसकी लेखिका हैं ममता कालिया जी। और इस चैप्टर के यहाँ पर हम summary पढ़ेंगे, जिससे कि आपको कम समय में इस पाठ की जो आ, इस पाठ का जो विषय है वो अच्छी तरीके से समझ में आ सके। और इस चैप्टर की लाइन टू लाइन explanation भी आपको प्रोवाइड की गई है, जो कि आपको चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में मिल जाएगी। आपको प्लेलिस्ट सेक्शन विजिट करना है जो आपकी क्लास के अकॉर्डिंग तैयार की गई है, और आपको वहाँ पर आपके दूसरे चैप्टर्स जो कि आपके सिलेबस के हिसाब से आपके एग्जाम्स में आने वाले हैं, उनकी लाइन टू लाइन explanation के साथ क्वेश्चन आंसर भी डिस्कस किए गए हैं और आपको प्रोवाइड किए गए हैं, जो कि आपके एग्जाम पर्पज से काफ़ी यूजफुल रहेंगे। और शुरू करते हैं यहाँ पर पाठ का सार समझते हैं। पाठ की मूल संवेदना यानी पाठ का जो मुख्य विषय है वो हमें क्या बताता है। यहाँ पर ममता कालिया की जो कहानी है जिसका नाम है dusra Devdas, प्रेम के महत्व और उसकी गरिमा को ऊंचाई प्रदान करती है। यानी ये जो कहानी है dusra Devdas, ये इस पाठ के माध्यम से ये जो विषय है, इस विषय में हमें क्या पता लगता है, प्रेम का महत्व और उसकी गरिमा, उसको बहुत ही एक ऊंचा ओहदा दिया है यहाँ पर लेखिका ने। कहानी से ये सिद्ध होता है कि प्रेम के लिए किसी नियत व्यक्ति, स्थान और समय की आवश्यकता नहीं होती, बल्कि वह स्वतः ही यानी स्वयं ही घटित हो जाता है। 21वीं सदी में भोग विलास की संस्कृति ने प्रेम का स्वरूप अधिकतर उच्छृंखल कर दिया है। लेखिका यहाँ पर बता रही हैं कि प्रेम जो है उसके लिए कोई नियत समय नहीं होता है और ना ही कोई व्यक्ति यहाँ पर डिसाइड होता है, वो हो, वो स्वतः ही हो जाता है, घटित हो जाता है। लेकिन प्रेजेंट टाइम में जिस तरीके से प्रेम को डिफाइन किया जाता है वो सिर्फ और सिर्फ सेल्फिशनेस को यहाँ पर डिस्क्राइब करता है। लेकिन जो एक उदात्त प्रेम है, यानी प्रेम के महत्व को और प्रेम को जिस तरीके का ओहदा यहाँ पर लेखिका दिखा रही हैं और दे रही हैं, वो प्रेम अब मुश्किल ही यहाँ पर देखने को मिलता है आज के समय में। ऐसी स्थिति में ये कहानी जो है वो प्रेम के सच्चे स्वरूप को रेखांकित करती है, यानी जो सच्चा प्रेम है उसको यहाँ पर उन्होंने डिफाइन करने की पूरी कोशिश की है। और दूसरी तरफ युवा मन की जो संवेदना, भावना और कल्पनाशीलता है उसको भी इन्होंने यहाँ पर पेश किया है। यानी लेखिका जो है वो युवा मन में जो संवेदनाएं होती हैं, भावनाएं होती हैं, इमोशंस होते हैं, जो कल्पनाशीलता, जो प्रेम में पढ़कर जो कल्पना करते हैं अपने प्रेम को पाने की, उन सबको यहाँ पर एक बहुत ही ऊंचा ओहदा देते हुए और उसको बहुत ही आप कह सकते हैं कि मासूमियत से और प्रेम भरे रूप में दिखाने की कोशिश की है। तो पाठ का सार समझते हैं आगे हम। पाठ का सार कहता है, जिसमें हमें एक एक करके स्टोरी आगे बढ़ाते हुए लेखिका बताती है, जिसमें पहले शुरुआत होती है हर की पौड़ी का मनोहारी दृश्य। ऑलमोस्ट जितने भी भारतवासी हैं पूरी कोशिश करते हैं, हर कोई हरिद्वार जाकर गंगा स्नान करना चाहता है। और इस तरीके से ज़्यादातर आदमी जो है, हर एक व्यक्ति जो है अपनी पूरी कोशिश के साथ गंगा स्नान जो है वो अपनी लाइफ में एक बार ज़रूर उसको उससे रूबरू होना चाहता है, उसमें स्नान करना चाहता है।
जिससे हर व्यक्ति ने हर की पौड़ी का दर्शन तो किया ही होगा। बहुत लोग होंगे ऐसे जिन्होंने नहीं किया होगा, लेकिन ऑलमोस्ट जितने भी लोग हैं वो पूरी कोशिश में रहते हैं, हर की पौड़ी को उन्होंने विजिट जरूर किया हुआ होता है। तो यहाँ पर सबसे पहले लेखिका ने हर की पौड़ी का जो मनोहारी दृश्य है उसको दिखाया है। हर की पौड़ी पर संध्या के समय की बात है, गंगा की आरती का रंग ही निराला होता है। भक्तों की भीड़ मनोकामना की पूर्ति के लिए फूल प्रसाद आदि खरीदती है। उस समय पंडे और गोताखोर सक्रिय हो जाते हैं, एक्टिव हो जाते हैं। सक्रिय मतलब एक्टिव हो जाते हैं, यानी जितने पंडित लोग हैं वो पूजा पाठ के लिए, और गोताखोर जो भी आप या गंगा में जो भी कुछ लोग अपनी मनोकामना के लिए जो भी कुछ वहाँ पर उसमें डालते हैं अपनी पूजा और भक्ति के चलते, गोताखोर लोग उसके लिए सक्रिय हो जाते हैं। चारों तरफ पूजा का वातावरण रहता है। पंच मंजली नीलांजलि में लगे सहस्र दीप जल उठते हैं। गंगा आरती करते हुए आपने सभी ने देखा होगा कितनी लंबी मंजिला मंजिलों वाली जो आरती होती है, दी आरती करने के लिए जो दिए होते हैं जिसमें तमाम दिए होते हैं और वो सभी एक साथ जलते हैं, तो वो सहस्र दीप जो है जल उठते हैं और आरती शुरू हो जाती है। मनौतियों के दिए जो हैं वो लिए हुए फूलों के छोटे-छोटे दोने गंगा की लहरों पर इठलाते हुए आगे बढ़ जाते हैं और बहुत लोग अपनी मनौतियों के साथ, अपनी मन्नत के साथ मन में इच्छा लिए हुए दिए ली, दिए लेते हैं और फूल के छोटे-छोटे दोने लेते हैं। दोने यानी जो पत्ते से बने होते हैं उनमें वो टोकरी की तरह इस्तेमाल करते हैं और उसमें फूल वगैरह होते हैं जो कि गंगा जल में प्रवाहित किए जाते हैं। और इस तरीके से मनौतियों के साथ लोग जो है गंगा आरती में शामिल खड़े हैं। पूरे वातावरण में चंदन और धूप की सुगंध फैली हुई है और भक्तजन संतोष भाव से भर उठते हैं। बहुत ही शांत भाव में हर एक भक्त पूरी मनोकामना के साथ अपने आ, मन मस्तिष्क के साथ यहाँ पर खड़ा होता है। उसको ऐसा विश्वास विश्वास होता है कि ईश्वर उसकी बात सुन समझ रहा है और उसके सभी समस्याओं का हल निकाल देंगे। अगली बात यहाँ पर जो पाठ में बताई जाती है आगे बढ़ते हुए वो ये कि गंगा पुत्रों का जीवन परिवेश कैसा होता है। जो गंगा पुत्र हैं उनका जो जीवन है, उनका वो परिवेश, वो माहौल कैसा होता है। गंगा पुत्र उन गोताखोरों को कहते हैं जो गंगा में डुबकी लगाकर भक्तों द्वारा छोड़े गए पैसों को इकट्ठा करके अपनी आजीविका चलाते हैं। और हम सभी ने गोताखोरों को देखा हुआ है, उन्हीं को गंगा पुत्र कहा जाता है। तो उन्हीं को गंगा पुत्र कहा जा रहा है और उनका जीवन और वो परिवेश यहाँ पर पाठ में दिखाने और बताने की पूरी कोशिश की है लेखिका ने। तो गंगा पुत्र किनको कहा जाता है? उन गोताखोरों को जो गंगा में डुबकी लगाते हैं और भक्तों ने जो भी पैसे डाले होते हैं अपनी मनौती के साथ या फिर अपनी भक्ति के साथ, तो उन्हीं को वो इकट्ठा करते हैं और वही उनकी आजीविका होती है, यानी कि उनकी कमाई होती है।
इनका जीवन जो है गंगा पर ही निर्भर रहता है और यह रेजगारी यानी जो आप चिल्लर कहते हैं या फिर आप कह सकते हैं कि खुले पैसे होते हैं वो, और जो सिक्के होते हैं वो रेजगारी बटोरते हैं और अपनी बहन या बीवी को कुशा घाट पर दे आते हैं, जो इन्हें बेचकर नोट कमाती हैं। यानी ये जितने भी गोताखोर होते हैं या फिर गंगा पुत्र होते हैं, वो गंगा में डुबकी लगाकर रेजगारी बटोरते हैं, फिर अपने ही जो उनके आत्मजन होते हैं, बहन या फिर बीवी, उनको कुशा घाट पे वो पैसे दे आते हैं और वो उनको उससे चीज़ें बेचकर या नोट कमाती हैं। कभी-कभी इनके साथ हादसा भी हो जाता है, किंतु बगैर परवाह किए ही अपने कार्य में लगे रहते हैं। और कभी-कभी प्राकृतिक हादसे हो जाते हैं या फिर अन्य हादसे भी हो जाते हैं इनके साथ, लेकिन ये उसकी परवाह नहीं करते और अपने काम में इसी तरीके से लगे रहते हैं, क्योंकि यही इनकी आजीविका है, इस यही एकमात्र साधन है जिससे ये कमा खा पाते हैं और इनका जीवन चलता है और यही इनका जीवन परिवेश है। आगे लेखिका बताती हैं कि नायक नायिका का जो प्रथम नायक नायिका का प्रथम परिचय आगे बताती हैं कि किस तरीके से नायक नायिका का प्रथम परिचय होता है। कहानी का नायक संभव है और नायिका पारो है, यानी जो नायक है उसका नाम संभव है और नायिका जो है उसका नाम पारो है। संभव कुछ दिनों के लिए अपनी नानी के घर आया हुआ है और नास्तिक होते हुए भी, नास्तिक जो ईश्वर में विश्वास न रखता हो, ईश्वर को ना मानता हो, ईश्वर के स्वरूप को ना मानता हो। तो यहाँ पर संभव की बात हो रही है कि संभव कुछ दिनों के लिए नानी के घर आया हुआ है और नास्तिक होते हुए भी वो अपने माता पिता के कहने पर गंगा का आशीर्वाद लेने आया हुआ है। माता पिता ने फोर्स किया हुआ है, इसी की वजह से वो गंगा पर गंगा का आशीर्वाद लेने आया हुआ है। नायक नायिका का प्रथम परिचय यहाँ गंगा किनारे के मंदिर में ही होता है। संभव मंदिर में पैसे चढ़ाने के उपरांत यानी उसके बाद अपना हाथ कलावा बंधवाने के लिए आगे बढ़ाता है, तभी एक नाजुक सी कलाई भी कलावा बंधवाने के लिए आगे बढ़ती है। संभव उस गुलाबी कपड़ों में भीगी लड़की को देखता है। पुजारी दोनों को दंपति समझ लेते हैं। दंपति यानी कि पति पत्नी समझकर उनको आशीर्वाद देने लगते हैं। सुखी रहो, फूलो फलो, जब भी आओ साथ ही आना, गंगा मैया मनोरथ पूरी करें। लड़की घबराहट में छिटक कर दूर हो जाती है और तेजी से चली जाती है। इस प्रकार दोनों के बीच प्रथम आकर्षण हर की पौड़ी पर उत्पन्न हो जाता है और जो निरंतर घटने वाली घटनाओं के तारतम्य से यानी लगातार चलने से प्रेम में बदल जाता है। इसे प्रथम दृष्टि का प्रेम कहा जा सकता है। और लेखिका के अनुसार इसी को ही पहली नज़र का जो प्यार आज के ज़माने में लोग बोलते हैं, प्रथम दृष्टि का प्यार और या फिर प्रेम, इसी को कहा जा सकता है लेखिका के अनुसार। तो तो यहाँ पर क्या होता है कि नायक नायिका का पहली बार जो है यहाँ पर मिलना होता है, कहाँ पर? गंगा किनारे, जब दोनों ही अपना हाथ जो है आगे बढ़ाते कलावा बांधने के लिए, बंधवाने के लिए, और पंडित जो है उनको गलती से दंपति समझ लेते हैं और उनको आशीर्वाद देने लगते हैं। लड़की इस तरीके से छिटक कर दूर हो जाती है और इस तरीके की निरंतर घटनाएं घटने की वजह से दोनों में वो जो पहला आकर्षण है वो उत्पन्न हो जाता है। आगे लेखिका बताती हैं कि संभव की मनस्थिति लड़की से मिलने के पश्चात। अब लड़की से, नायिका से यहाँ पर लेख लड़का जो है यानी संभव मिल चुका है। अब मिलने के बाद की जो मन की स्थिति है वो कैसी है? उस छोटी सी मुलाकात ने संभव के मन में कल्पना और सपनों के पंख लगा दिए। अब वो छोटी सी एक मुलाकात, जब कलावा बांधने के लिए दोनों हाथ आगे बढ़ाते हैं, पंडित उनको दंपति समझकर आशीर्वाद दे देते हैं और उसी में पहला आकर्षण उत्पन्न हो जाता है और उसी एक झलक से ही संभव के मन में कल्पनाएं जागने लगती हैं और सपनों के पंख भी लग जाते हैं। उसके अंदर पुनः मिलने की बेचैनी पैदा हो जाती है। ये एक ऐसी निराली अनुभूति थी जो बेचैनी के साथ सुख भी प्रदान कर रही थी। वह मन ही मन उसके रूप को याद करके उसके बातचीत, उससे बातचीत के बारे में सोचने लगा। ऐसा आकर्षण उसे प्रथम बार महसूस हो रहा था और मिलने के बाद से वो उसी के बारे में सोचता है, नायिका के बारे में जिसका नाम पारो है, और उसके बारे में सोचने के बाद से ही वो प्लान करने लगता है किस तरीके से मिले या फिर बात करे, और इस तरीके की अनुभूति और आकर्षण जो है वो आज पहली बार महसूस कर रहा था। लड़की का आंख मूंद कर अर्चना करना, यानी पूजा अर्चना में अपना ध्यान लगा रखा था लड़की ने, आंख बंद रख कर रखी थी, माथे पर भीगे बालों की लट थी, कुर्ते को छूता गुलाबी आंचल और उसका सौम्य स्वर, सौम्य यानी मृदुल कोमल। संभव सारी रात इन्हीं ख्यालों में खोया रहा। यकायक उसे बिंदिया और श्रृंगार के अन्य साधन भाने लगे और इस तरीके से उस लड़की के ख्याल मात्र से और माथे पे लगी बिंदी और साथ ही श्रृंगार के जो अन्य साधन हैं वो उसे भाने लगते हैं, यानी अच्छे लगने लगते हैं। मांग में तारे भरने और जैसे गीत जो है अब उसे अच्छे लगने लगते हैं और इस तरीके से ये बदलाव उसमें देखने को मिलने लगता है। मनसा देवी पर मनोकामना की गांठ, और किस तरीके से कहानी आगे बढ़ती है और मनसा देवी पर दोनों मिलते हैं, मनोकामनाओं की गांठ बंधती है और उसके बाद फिर से वो दोनों एक दूसरे को मिलते हैं। मनसा देवी पर सभी भक्तजन जो है लाल पीले धागे मनोकामना के लिए बांध रहे थे। मनसा देवी जाने पर सभी लोग अपनी मनौतियों के साथ लाल पीले धागे बांधते हैं और ईश्वर से कामना करते हैं कि उनकी ये इच्छा पूरी हो जाए। संभव ने भी पूरी श्रद्धा के साथ मनोकामना की गांठ लगाई, जिसमें पुनः उस लड़की से मिलने की उसने इच्छा प्रकट की। यानी वो भी मनसा देवी जाता है और वो भी ऐसे ही गांठ लगाता है लाल पीले धागों की और वहां पर मनौती करता है कि उस लड़की से उसका दोबारा मिलना हो जाए, वह वही उसकी इच्छा थी। अब प्रथम आकर्षण प्रेम में परिवर्तित हो गया था। दूसरी तरफ पारो ने भी इसी प्रकार की आशा लिए मनोकामना की गांठ लगा दी। दोनों ही एक दूसरे से मिलने को आतुर थे, आतुर यानी बेचैन थे।
अचानक मंदिर के बाहर दोनों का पुनः मिलन हो जाता है और अभी मनौती मांगी ही है और पारो ने भी इसी प्रकार की आशा की और साथ में मनोकामना की गांठ लगाई और दोनों ने एक दूसरे से मिलने के लिए जो आ, उनमें बेचैनी थी मनौती मांगी और अचानक मंदिर के बाहर दोनों फिर से मिल जाते हैं। दोनों ने अपनी अपनी मनोकामना की गांठ के इतने शीघ्र परिणाम की अपेक्षा यानी कि उम्मीद नहीं की थी। दोनों ही बेचैन थे, दोनों में ही वो प्रेम जो है पनप रहा था और दोनों ही एक दूसरे से मिलना चाहते थे। दोनों ने यही मनोकामना ईश्वर से मांगी कि उन दोनों का एक दोबारा से मिलन हो जाए। तो जैसे ही मनोकामना मांगते हैं मंदिर के बाहर या मंदिर में ही उनका मिलन और पुनः मिलन हो जाता है और इतनी जल्दी उनकी ये मनौती पूरी होगी इसकी उन्होंने अपेक्षा नहीं की थी। आगे कहानी बढ़ती है, पारो की मनोदशा दिखाई जाती है जिसमें पता लगता है कि पारो की मनोदशा भी संभव से भिन्न नहीं थी, अलग नहीं थी। यानी जिस तरीके की दशा, मनोदशा यानी मन की स्थिति, यानी जितना परेशान या फिर आ, मन में जो भी आकर्षण उत्पन्न हो रहा था वो जितना जिस तरीके से संभव के दिल दिमाग पे छाया था वैसे ही पारो के भी हालात थे। वह स्वयं भी उसके आकर्षण में बंध चुकी थी। युवा मन का निश्चल, निश्चल यानी कि जहाँ कोई छल कपट नहीं है, कोई स्वार्थ नहीं है और बस एक दूसरे से प्रेम चाहते हैं और उसी का वो निश्चल प्रेम केवल एक झलक देखने के लिए व्याकुल था। मनसा देवी पर लगी मनोकामना की गांठ का जो परिणाम है संभव से मिलने के रूप में आया तो वह आश्चर्य मिश्रित सुख में डूब गया, यानी ऐसा सुख जिसमें आश्चर्य भी मिला हुआ था। सफेद साड़ी में उसका चेहरा लाज से गुलाबी हो रहा था क्योंकि उसे भी इस बात की प्रतीक्षा थी। उसने ईश्वर को धन्यवाद दिया और मन ही मन एक और चुनरी चढ़ाने का संकल्प ले, भी ले लिया। एक तरफ मनौती मांगी और मनौती तुरंत पूरी हो जाए और उस पर इतनी खुशी हुई कि उसने मन ही मन एक और चुनरी चढ़ाने का संकल्प भी ले लिया। वहीं पर ही उसने ये ठान ली कि वो एक और चुनरी चढ़ाएगी क्योंकि उसकी मनोकामना तुरंत पूरी हो गई। मनोकामना पूरी होने से देवी पर आस्था और संभव के प्रति प्रेम और भी अधिक दृढ़ और स्थायी भी हो गया। दृढ़ यानी मजबूत और स्थायी यानी परमानेंट। तो वो यहाँ पर जो संकल्प है और जो प्रेम है वो और भी ज़्यादा गहरा होता चला गया जब ईश्वर ने यहाँ पर ये बात, ये मनौती तुरंत की तुरंत पूरी कर दी। और इसी तरीके से इस पाठ में यहाँ पर एक जो निश्चल प्रेम है जो आज के समय में कहीं नहीं देखा जा सकता है क्योंकि सभी स्वार्थ से ओतप्रोत हैं, तो यहाँ पर उसी प्रेम को दिखाने बताने की पूरी कोशिश की है इस कहानी के माध्यम से कि किस तरीके से युवा मन जो है कल्पनाशील हो जाता है, पहला आकर्षण कैसा होता है और हर की पौड़ी का दर्शन यहाँ पर कराया है लेखिका ने और किस तरीके से मनसा देवी में लोग अपनी मनौतियाँ मांगते हैं और इतनी जल्दी दोनों की मनौतियाँ पूरी हो गई। और पाठ का नाम जैसा कि dusra Devdas है, तो यहाँ पर क्योंकि नायिका जो है वो पारो है, तो यहाँ पर लेखक जो है उसके प्रेम में आकर्षण में पड़कर अपने आप को dusra Devdas ही समझने लग जाता है। तो इसी तरीके से यहाँ पर चैप्टर का जो हमने summary पढ़ी है, आपको अच्छी तरीके से इसका जो विषय है यहाँ पर समझने को मिला होगा। कम समय में आपको इस पूरे चैप्टर के जो टॉपिक है वो अच्छी तरीके से समझ समझाने में हम सफल हुए होंगे और आपको ये वीडियो भी हेल्प कर रही होगी और आपके एग्ज़ाम पर्पज़ से काफ़ी यूज़फुल भी रहेगी, ताकि आप कम कम समय में, कम टाइम में ये चीज़ें समझकर आप अपने एग्ज़ाम्स के लिए चैप्टर्स को प्रिपेयर कर सकें। और इसी तरीके की वीडियोस के लिए आप चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन को विजिट कर सकते हैं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि आपको टाइमली अपडेट्स यूँ ही मिलती रहें। और वीडियो अच्छी लगती है तो ज़रूर इसे शेयर करें और लाइक करें।